हुआ हेलो एप्रीवन वेलकम बैक टू लॉप्स विद दिव्या कैसे हो आपसर मिस्तर शेयर करना उमीद करते हूं आपसर बहुत अच्छे से होगे तो आज है बहुत इस्पेशल दिन क्योंकि आज है महा शिवरात्री तो आप सभी लोगों को हैपी शिवरात्री और बस आज का दिन भी स्टार्ट हुआ है डेली की तरह घर के कामों से क्योंकि दिन चाहे कुछ भी हो घर के जो काम होते हैं उतने डेली के होते हैं और हमें डे का दिन हो गया स्पेशल पूजा हो गई तिवहार हो गया तो इन दिनों पर घर का कौना-कौना गलीन होना चीए, डस्ट का gap कर देती हूं बट आज मैंने अंदर से लेके बाहर तक सब कुछ clean किया है अभी आपको आगे आने वाले इसी व्लॉग में पता चलेगा तो देखते रहेगा इस वीडियो को अगर इवाला वीडियो पसंद आता है तो इसे अपने friends and family के साथ share करना और एक लाइक भी कर देना क्योंकि आपका एक लाइक मैं हमेशा बोलती हूं कि मेरे लिए बहुत ज्यादा माइने रखता है तो चलिए इनजाए करते इस वीडियो को तो friends यहाप पर आप देख सकते हैं कि मैं नहा करके रैडी हो गए हूं और आज मैंने पहना है यह बहुत ही ब्यूटिफल सा पीच कलर का सूट जो कि मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है यह स्कर्ट के साथ है तो कैसा लग रहा है बताना और उसके बाद अम्मे होंगी पूजा हाँ जी क्योंकि महाशेवरात्री है तो शिव जी की जो पूजा होती है बेसिक वाली वो मैं कर रही हूँ और फ्रेंस पूजा करते टाइम मुझसे एक गलती हो गई बड़ी क्योंकि मतलब मेरे लिए तो बहुत बड़ी है बट मम्मी ने फिर मुझे समझाया कि देखो होता क्या है कि जब हम सचे दिल से पूजा करते हैं तो सारी चीजे कोई माइने नी रखती है भगवान सिर्फ भाव के भूके होते हैं भाव देखते हैं तुमने दिल से की है अब ऐसा तो नहीं है कि हर विधी विधा नहीं कि एक चीज परफेक्ट हो और मन में ही खोट है तो फिर उस कि पता ही नहीं टिंए बात मंट के तुम्हें बसकت का कोई आईडीया ही नहीं हो रहा है मूझे सकता मुझे पता हो तो कि मैं भूली कई शायद सीज़को तो मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी बट मम्मी ने मुझे यह सुनाया, यह बताया कि सुनाया बोल रहे हो कि मतलब ठीक है, कोई बात नहीं, मन सच्छा होना चीए, भाव अच्छा होना चीए, बाकी भगवान रूखी सूखी भी तुम्हारी कबूल कर लेते हैं तो मैंने का चलो भाई आप जो है सो है भगवान से फिर मैंने माफी माग ली तो किसी से अगर कोई भी छोटी मोटी पूजा में गलती हो भी जाए तो इस बात को हमेशा ध्यान रखना चाहिए आपका मन सच्छा होना चाहिए बस मेरे एक की प्रिचा प sixt वाएंगे मुशा से बाउक कि ciao और यहां पर आप देखिए एक अच्छी कितने प्यारे devam कि शैर किए कि मैंने नीशे दर दूबरती लगा आदक बहुत प्यारा सीन लगा टानाक ऐसे लग रहे सभी को महा शिवरात्री की धेर सारे शुख काम नाए हैपी महा शिवरात्री टॉल अफ यू भोले बाबाब आप सभी पे अपनी करपाद रष्टी बनाए रखे और आप देखी पा रहे होंगे पूजा मेरी हो गई और यह पूजा करती जस्ट किसी काम से निकल गए है तो फिलाल मेरी पूजा हो गई है अब सांस लेने की मुझे फुरसत मिली है मेरी पता है क्या आदत है मेरी आदत यह है कि जब भी कोई वैसे तो मैं सफाई रखती ही रखती हूँ और जब भी कोई स्पेशल पूजा का मौका होता है तो मैं चाहती हूँ मेरे घर का कोना कोना साफ हो अंदर से लेके बाहर तक का फिर पूजा का कोई अर्थ नहीं रह जाता है गंदिगी में अगर बाहर गंदा पड़ा है धूल मिट्टी सारी चीज़े हैं और आप पूजा कर लो कोई ते हार आया तो फिर कोई मतलब नहीं बनता है इस वज़े से आज मैंने पूरे अच्छे से डीप लेनिंग की काम मैंने सारे कली कर दिये थे जादा नहीं था बट फिर भी काफी सारी चीज़े हो जाती है सफाई की बात अगर हम करें तो इनकी मैंने धुलाई कर दिये वैसे तो यह मतलब ड्रस्टिंग वगरा करती थी क्योंकि यहां पर काम चल रहा है डेली करो डेली गंदे होते तो आप मैंने धुलाई कर दिये ते सारी चीज़े और यहां पर मैं हर दूसरे दिन डस्टिंग करते हैं क्योंकि बहुत दूलाती है तो यह सारा कुछ मैंने कलीन उनकी करके बाहर मैंने बहुत अच्छ से कलीन कर दिया i बात करूं सबतागा तो मेरे सारे प्लांटहीं ही इनवी बेकार हो चुके है बहुत बख़ाले फोल्ठंटी जास तो अभी कुछ दिनों में जब ये इनका काम खतम हो जाएगा प्लास्टर हो रहा है घर में तो जब ये सारे काम फिनेश हो जाएंगे उसके बाद में प्लांट भी चेंज करूंगी क्योंकि वो सारी खराब हो गया और एक पता नहीं गाये या कौन किसी ने खराब कर दिया खा ग यह वाला कमरा आप देख सकते हैं किस तरीके से हैं एकदम टिप टॉप किचिन भी मेरी एकदम टिप टॉप है और यह वाला रूम भी यह मैंने हटाया नहीं कभी-कभी मुझे ना मेरी तब्यक ठीक नहीं लगती है मेरे सर में दर्दू आचानक से तो मैं थोड़ी देर के पहले चला लेती हूं बस मैं इसको हटा ही दोंगी कुछ दिनों में और अब रूम ज्यादा स्पेशियस लग रहा है इधर अगर मैंने द्रेसिंग टेबल रख ली है तो अब ज्यादा सा पानी पी लेती हूं सुब ऐसे प्यासी हूं बहुत ज्यादा बयानक वाली प्यास लग रही है मुझे अच्छा करवा चौब में कैसे मन को सम्हालना पड़ता है ना चाहिए इतनी प्यास लगे प्यासे रॉंग बट अगर कोई और व्रत हुआ तो पूजा करते ही लगता है बस भी अब पहले पानी पी लो ऐसे इंसान हर वक्त हर चीज कर लेता है अपने उ कि शांती मिल रही है किस किस ने ब्रत रखा में साथ कमेंट करके शेयर करना तो फ्रेंग्स घर के सारे काम हो गए है पूजा भी हो गई है और अम बैठ गही हूं लैपटॉप लेकि अपना काम करने के लिए क्योंकि ऐसा चार्च कुछ काम है नी व्रत वाले दिन क्या होता है कोई काम नी होता है मुसली और ना कुछ बनाना खाना है ना कुछ पर तब तक मम्मी का कॉल आ गया और इनसे बात कर रही थी मैं कुछ तो फिर एक गंटे बाद मम्मी भी आ गय थे यह कुछ काम से गएते और धर से ही मम्मे को भी लेकर कि आ गया थे मम्मी और बीटू वहीं पर थी मैं आपको काफी पर बता है। बीटू के टूशन वहीं पर है फिलाल तो इस वज़े से तो घर में बहुत अच्छा लग रहा है बहुत रौनक लग देखिए नन्नु कितनी मस्ती कर रही है उसको बहुत मज़ा आती है जब सब लोग साथ होते न तो नन्नु मेरी बहुत ज्यादा है पी रहती और ज्यादा उसको मस्ती आती खेल आते हैं देखे कैसे कर रही है तो हम बस वही बैट करके बात कर रहे थे मम्मी काफी दिन बाद आई है हां काफी दिन हो गए उनको क्योंकि वहाँ पर कुछ काम वगएरा था इस वज़े से मम्मी भी नहीं आ पाई है उनका चैनल आप देख लेना सिं करने वाली हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि बाहर कितना संदर नजारा हो रखा है तो काफी दिन बाद अलब इतनी बिहानक वाले सर्दिया ही हो रही थी और बाहर निकलना नहीं हो टाइम भी बहुत कम मिल पाता है कि बाहर गो करो निकलो बैठो तो आज काफी दिन सुचा थोड़ा सा बाहर भी मज़ा लेते तो बही आफर ननु और मम्मे थोड़ा सा वाक पे निकल गएते तो बस वही हम लोग तोड़ा से खड़े हो करके बात बात कर रहे थी अच्छा लग रहा था बाहर की नजारी देखते हूए और काफी अच्छ से क्लिनिंग सीमेंट कोई फायदा नहीं था तो अभी आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा लग रहा है क्लेणिंग हो रही है और यह देखे इतना घर कंप्लीट हो गया उस दिर मैंने आपको दिखाया था ना तो कुछ लोग मेरे से साइस प्राइज ही सारी चीज पूछ रहती तो नंबर मैं स्क्रीन पर देदोंगी डिस्क्रिप्शन में भी देदोंगी तो इसकी सारी डिटेल आप लोग उस नंबर पर कॉल करके बता कर सकते हो और यह देखे मम्मी और नन्नो टेलते हैं कहा निकल ग करें है रहते का। मैं 25 y eap लोग भल ठैके किया हुआं थाचरो क्या इसफिर्ट उसा फेरे जयरे करें तो तुम पदलब चटकारे ले खाते हो तुम बन नी इतना खाते हो कि भूग से ज़्यादा है नोegenक्ड नी तुम भी हाल है तुम भी जाती हो खाती है इतना भी नहीं है साथ-आठ जिस चार खाती हूं चार भी बहुत है नानी कहा रहा है कहा रहा है वम्मी देखो इस लड़की मच्छा गुसरह यह थो ना अंदर आपर यह वाहर मच्छा कि को यह भगवान मच्छा यहार है हमला पर रहे हैं जैसे जिस को यहां आपानी को सामाल पानी कर्षार को यहां यहकारए गदा लेया है गदा लेया वाले थार से बढ़ के अधर टीक रहां का रहा है ठीक है यह आपाए रहां जा पीणिग्वेर ना पर नहीं आप बहुत भुत बारों पकार दिया एंपको